चलिए बाबा अब नेक्स्ट चैप्टर का रिवीजन चालू करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है Advance Ruling. Everyone over here quickly linking ले लीजिए, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। सुन लीजिए मेरा बात। सर हमने स्टार्ट किया था गुड्स एंड सर्विस से, गुड्स एंड सर्विस सप्लाई होगा, सप्लाई या तो इंटर स्टेट होगा या इंट्रा होगा, इंटर होगा या इंट्रा होगा, जीएसटी लेवी हो जाएगा। एक बार जीएसटी लेवी हो गया तो GST has to be collected and paid by a taxable person. Collection and payment कैसे करेगा? कैलकुलेट करेगा GST is equal to value of supply into rate of tax. एक बार वैल्यू मालूम चल गया तो सर आप रेज करोगे tax invoice, credit note, debit note and delivery challan. ठीक है सर, एक बार tax invoice, credit note, debit note raise हो गया, उसके बाद आप मेंटेन कीजिए अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स एंड आप भेज दीजिए गुड्स अदर पर्सन को with the help of e way bill. इसके बाद लायबिलिटी आ जाएगा, लायबिलिटी आ गया, आप इनपुट टैक्स क्रेडिट यूज कर लीजिए। उसके बाद आप रिमेनिंग अमाउंट का पेमेंट कर दीजिए, पेमेंट करने के बाद आप रिटर्न फाइल कर दीजिए। यहां तक मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है। अब सुनिए, अब गवर्नमेंट ने देखा कि जीएसटी एक नया लॉ है, किसी को भी कोई भी डाउट हो सकता है, इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने बोला इस दौरान अगर आपको कहीं पे भी कोई भी डाउट हो गया तो आप एक अथॉरिटी को अप्रोच कर सकते हैं, जिस अथॉरिटी का नाम दिया गवर्नमेंट ने Advance Ruling अथॉरिटी। आ जाइए चार्ट में Advance Ruling का। Advance Ruling बेसिकली क्या होता है कि अगर आपको अगर आपको जीएसटी में कहीं भी कोई भी डाउट आ रहा है तो आप Advance Ruling अथॉरिटी के पास जाइए, जो भी आपका क्वेश्चन है पूछिए। एक्चुअली कुछ क्वेश्चंस का लिस्ट दिया हुआ है, वही पूछ सकते हो, पूछिए और आपको Advance Ruling अथॉरिटी उसका आंसर देगी। चलिए आ जाइए, समझते हैं Advance Ruling. सर ये Advance Ruling का मतलब क्या होता है? Advance Ruling का मतलब होता है, मतलब होता है डिसीजन जो दिया जाता है by authority for advance ruling या appellate authority for advance ruling. There are two authorities which are there. एक अथॉरिटी का नाम होता है अथॉरिटी फॉर Advance Ruling, जो Advance Ruling देती है। अगर आप Advance Ruling के अगेंस्ट अपील में जाते हो तो आप जाते हो appellate authority for advance ruling के पास। तो ये बोल रहे हैं जो भी डिसीजन दिया है Advance Ruling अथॉरिटी ने या appellate authority for advance ruling ने, उस डिसीजन को बोला जाता है advance ruling. Sir advance ruling start कहां से होता है? देख लीजिए, Advance Ruling स्टार्ट यहां से होता है। समझ लीजिए एक बंदा है, इस बंदे को है डाउट। सर ये बंदा कौन है? ये बंदा होता है एप्लीकेंट, इसको बोला जाता है एप्लीकेंट। एप्लीकेंट कौन हो सकता है? याद रखिएगा, very important in your exam. Applicant एक रजिस्टर्ड पर्सन भी हो सकता है, या फिर अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं ले रखे हो फिर भी आप डिजायरस हो obtaining registration. For an example आप बोल रहे हो सर मेरे को रजिस्ट्रेशन लेना है, लेकिन मेरे को पता नहीं है कि मैं ये जो बिजनेस स्टार्ट करने वाला हूं, ये बिजनेस में ये जो मैं ग्लास सप्लाई करूंगा इसमें जीएसटी रेट क्या है। तो गवर्नमेंट बोल रहा है रजिस्टर्ड हो चाहे अनरजिस्टर्ड हो, वो Advance Ruling के लिए एप्लीकेशन दे सकता है। तो रजिस्टर्ड पर्सन भी दे सकता है, अनरजिस्टर्ड पर्सन Desirous of obtaining registration भी Advance Ruling के लिए एप्लीकेशन दे सकता है। सर एक बात बताइए, पहला क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा जाएगा कि Advance Ruling के लिए कौन अप्लाई कर सकता है। ध्यान रखिएगा, Advance Ruling के लिए रजिस्टर्ड पर्सन भी अप्लाई कर सकता है या अनरजिस्टर्ड पर्सन जो बेसिकली डिजायरस होता है कि मेरे को रजिस्ट्रेशन लेना है, वो भी अप्लाई कर सकता है। सर एक बात बताइए, एक बंदा जब अप्लाई करेगा तो क्या कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है? नहीं बाबा, कुछ फिक्स क्वेश्चन दिए गए हैं अंडर सेक्शन नंबर 972, जो आप उस रिलेटेड क्वेश्चन ही पूछ सकते हो, उन्हीं टॉपिक रिलेटेड आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। आपको देखना होगा see the Advance Ruling list, आपको Advance Ruling का लिस्ट देखना होगा। See advance ruling list, C मतलब क्या होता है सर? सी मतलब अगर आपको कोई क्लासिफिकेशन रिलेटेड इशू है कि सर इसको आप किसमें क्लासिफाई करोगे, सर इस बॉटल को मैं थर्मल इक्विपमेंट में क्लासिफाई करूं या बॉटल में क्लासिफाई करूं, आपको क्लासिफिकेशन रिलेटेड डाउट है तो उनके पास जाइए, वो बता देंगे कि किस एचएसएन के अंडर आपको क्लासिफाई करना है। तो सर सर्विस, किस सर्विस अकाउंटिंग कोड के अंडर आपका सर्विस आएगा वो आपको बता देंगे, ठीक है सर। उसके बाद A, A for applicability of a notification, ये जो नोटिफिकेशन आया है ये मेरे को अप्लाई कर रहा है या ये नोटिफिकेशन मेरे को अप्लाई नहीं कर रहा है। अगर आपको क्वेश्चन पूछना है तो आप जाइए Advance Ruling अथॉरिटी के पास, वो आपको बता देंगे, ठीक है सर। आर रजिस्ट्रेशन मेरे को लेना है सर या नहीं लेना है, जाइए Advance Ruling अथॉरिटी के पास, वो आपको बताएंगे। एल फॉर लायबिलिटी, आप लायबिलिटी डिटरमाइन नहीं कर पा रहे हो, GST is equal to value of supply into rate of tax, आप वैल्यू डिटरमाइन नहीं कर पा रहे हो, जाइए Advance Ruling अथॉरिटी के पास, वो आपको हेल्प करेंगे लायबिलिटी डिटर्मिनेशन के लिए। Sir I for ITC, sir ये जो मैंने कंस्ट्रक्शन किया इसका आईटीसी मिलेगा क्या, नहीं मिलेगा क्या, आप पूछ लीजिए Advance Ruling अथॉरिटी से, वो आपको बता देंगे। एस फॉर सप्लाई, सर जो मैं कर रहा हूं क्या वो सप्लाई हो रहा है, क्या वो सप्लाई है, क्या वो सप्लाई नहीं है, तो वो भी आपको Advance Ruling अथॉरिटी बना बता देगी। T for time of supply and value of supply, अगर डिटर्मिनेशन में कोई प्रॉब्लम है तो भी जाइए Advance Ruling अथॉरिटी के पास, वो आपको बता देगी। एग्जाम का एक क्वेश्चन होता है कि कौन से क्वेश्चन, कौन से कौन से क्वेश्चन आप Advance Ruling अथॉरिटी को पूछ सकते हो, ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। यहां एक क्वेश्चन आता है कभी कभी, place of supply related issue, हमेशा ध्यान रखिएगा इंट्रा होगा या इंटर होगा, place of supply related determination कभी Advance Ruling अथॉरिटी उसमें हाथ नहीं लगाएगी। यही बोला है question relating to place of supply can not be raised with the authority for advance ruling. जब भी place of supply related issue है, वो बोल रहे हैं Advance Ruling अथॉरिटी के पास आप नहीं जा पाओगे, वो आपका केस को हाथ नहीं लगाएगी, ठीक है सर। सर जब जब एक पर्सन को Advance Ruling चाहिए वो क्या करेगा, तो ये एक बंदा था जो कंफ्यूज था, क्या करेगा, ये एक एप्लीकेशन देगा to the authority for advance ruling. Authority for advance ruling हर एक स्टेट हर एक यूनियन टेरिटरी में होता है, ठीक है सर, हर एक स्टेट हर एक यूनियन टेरिटरी में होता है। अब ये जब एप्लीकेशन देगा तो ये देगा GST authority application for advance ruling zero one, GST ARA zero one में एप्लीकेशन देगा। पांच हजार रुपए का फीस लगता है सीजीएसटी में, एसजीएसटी में भी सिमिलर अमाउंट फाइव थाउजेंड रुपीज लगेगा।
फीस भी लगाएगा साथ में। अब इनको एप्लीकेशन जाएगा। अब जब application authority for advance ruling के पास आएगा, वो क्या करेंगे, वो एप्लीकेशन को फॉरवर्ड कर देंगे एक कंसर्न्ड ऑफिसर को। सर ये कंसर्न्ड ऑफिसर कौन होता है? कंसर्न्ड ऑफिसर वो ऑफिसर है जिन जिसको अपॉइंट किया गया है for all the advance ruling का एप्लीकेशन। बेसिकली जब भी Advance Ruling का एप्लीकेशन इनके पास आएगा तो कंसर्न्ड ऑफिसर को भेज दिया जाएगा जो कंसर्न्ड है with respect to advance ruling का एप्लीकेशन। मतलब ये एक ऑफिसर ऐसा ऑफिसर है जिसको स्टेट में अपॉइंट किया जाता है ताकि जो भी Advance Ruling का एप्लीकेशन आए इसको फॉरवर्ड किया जाएगा और ये उन उस एप्लीकेशन रिलेटेड जो भी डिटेल्स है सारे फॉरवर्ड कर देगा किसको, इनको। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुन लीजिए, अब Advance Ruling अथॉरिटी जो है वो क्या करेगी, आपका एप्लीकेशन प्लस इससे जो भी डिटेल्स वगैरह मिला है उसको कंपेयर करेगी, एग्जामिन करेगी आपका एप्लीकेशन प्लस जो भी रिकॉर्ड्स उनको दिया है उस ऑफिसर ने, कंसर्न्ड ऑफिसर ने। ठीक है सर, उसके बाद अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देगी, किसको बुलाएगी, दोनों दोनों को। कंसर्न्ड ऑफिसर इधर आ जा, एप्लीकेंट इधर आ जा, अगर आप जा रहे हो तो आप जाइए, नहीं तो आप अपने ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव को भेज दीजिए। कंसर्न्ड ऑफिसर जाएगा या कंसर्न्ड ऑफिसर अपने ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव को भेज देगा। ठीक है सर, सुनिए सर, ये जो लोग हैं ये जब एक दो, आप दोनों को बुला लेंगे, आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देंगे, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि आपको इनको केस एडमिट करना है, एप्लीकेशन को एडमिट करना है या एप्लीकेशन को रिजेक्ट करना है। सर आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट तब की जाएगी, फॉर एन एग्जांपल आपने Advance Ruling मांगा, आपने Advance Ruling मांगा, लेकिन आपका केस ऑलरेडी पेंडिंग था या आपके केस में वो ऑलरेडी डिसाइड हो गया था। फॉर एन एग्जांपल आपने Advance Ruling मांगा कि इसका आईटीसी मेरे को मिलेगा या नहीं मिलेगा, लेकिन उसका आईटीसी तो ऑलरेडी आपको ऑफिसर ने पकड़ लिया है और ऑफिसर ने बोला है कि रमेश आपको आईटीसी नहीं लेना चाहिए। एक बार आपको ऑफिसर ने पकड़ लिया, प्रोसीडिंग चल रहा है, तब आप Advance Ruling के पास नहीं जाते जाते Advance Ruling के पास आप तभी जा सकते हो इन एडवांस, मतलब आपके अगेंस्ट कोई प्रोसीडिंग्स उस केस में चालू नहीं होना चाहिए। ये बोल रहे हैं एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा कब, इफ क्वेश्चन जो आपने एप्लीकेशन में पूछा है इज ऑलरेडी पेंडिंग, मतलब आपका जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी पेंडिंग है कहीं और, और डिसाइडेड इन एनी प्रोसीडिंग, मतलब डिसाइड हो चुका है प्रोसीडिंग में, आप पकड़े गए थे, ऑफिसर ने प्रोसीडिंग में बोला आपने आईटीसी रॉन्गली लिया है, आपको नहीं लेना चाहिए था, आप ऑलरेडी पकड़े गए हो, तो उस केस में Advance Ruling अथॉरिटी बोल रही है हम केस को हाथ नहीं लगाएंगे आपको इन केस, मतलब ये बोल रहे हैं अगर question which is raised in the application is already pending or decided in any proceeding in case of the applicant, तो आपको बस एक अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाएगा और रिजेक्शन ऑर्डर पास कर दिया जाएगा। उसमें रीजन लिख देंगे कि हमने क्यों रिजेक्शन किया है, कॉपी दे दिया जाएगा एप्लीकेंट को और कंसर्न्ड ऑफिसर को, ऑफिसर को और आपको एक एक कॉपी भी दे दिया जाएगा। ठीक है सर। सर ये ऑफिसर्स होते कौन है? ये ऑफिसर्स होते हैं members which are appointed by central government और स्टेट गवर्नमेंट। मतलब एक सीजीएसटी का ऑफिसर होता है, एक एसजीएसटी का ऑफिसर होता है, ये ज्वाइंट कमिश्नर और अबव ही होते हैं। ठीक है सर। सर एप्लीकेशन अगर रिजेक्ट नहीं किया गया तो याद रखिएगा एप्लीकेशन एडमिट हो गया। अगर एप्लीकेशन को एडमिट कर दिया गया तो अब आपसे फर्दर डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, ऑफिसर से भी फर्दर डॉक्यूमेंट्स वगैरह मांगे जाएंगे, या फिर वो खुद जाएंगे आपके प्लेस ऑफ बिजनेस में आएंगे, बोलेंगे ये मशीन का आईटीसी का बात कर रहे हो, इसका ये डॉक्यूमेंट ये डॉक्यूमेंट दे दो, वो एडिशनल आपसे डॉक्यूमेंट्स वगैरह कलेक्ट करेंगे। Examine further material placed by the applicant जो आपने दिए हैं और ऑब्टेन्ड बाय द अथॉरिटी, और फिर अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दिया जाएगा, आपको भी दिया जाएगा, कंसर्न ऑफिसर या उसके ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव को भी दिया जाएगा। और फिर अगर इन दोनों ऑफिसर में कोई भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है तो सर अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं है तो ये Advance Ruling को प्रोनाउंस कर देंगे। याद रखिएगा Advance Ruling का जो ऑर्डर है बेसिकली Advance Ruling दे दिया जाता है विद इन 90 डेज। कितने दिनों में? Within 90 days of the application. और इसका जो कॉपी है, Advance Ruling का जो कॉपी है वो एप्लीकेंट को भी दिया जाएगा, मतलब आपको भी दिया जाएगा और कंसर्न्ड ऑफिसर को भी दिया जाएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। सुनिए, ये जो Advance Ruling दे रहे थे इनके बीच में डिफरेंस इन ओपिनियन आ गया तो क्या होगा सर? अगर इनके बीच में डिफरेंस इन ओपिनियन आ गया तो ये बोल रहे हैं ये क्या करेंगे, ये दोनों जो भी डिफरेंस इन ओपिनियन होगा उसको एक पेपर में लिख के state the point of difference in opinion और इसको रेफर कर देंगे केस को appellate authority for advance ruling, appellate authority for advance ruling के पास, appellate authority for advance ruling जो हर एक स्टेट या यूनियन टेरिटरी में होता है। ठीक है सर, अब appellate authority for advance ruling के पास आपका केस चला जाएगा अगर इन दोनों के बीच में डिफरेंस इन ओपिनियन है। ठीक है सर, अब सुनिए, अगर सर समझ लीजिए डिफरेंस इन ओपिनियन नहीं था और Advance Ruling प्रोनाउंस कर दिया गया, तो सर अगर एप्लीकेंट अग्रीव्ड है तो क्या करें? एप्लीकेंट अगर अग्रीव्ड है by authority for advance ruling का ऑर्डर से, तो एप्लीकेंट क्या कर सकता है, एक एप्लीकेशन अपील कर सकता है against the advance ruling with the appellate authority for advance ruling. अगर ऑफिसर अग्रीव्ड है तो वो भी जा सकता है to appellate authority for advance ruling. याद रखिएगा appellate authority for advance ruling के पास तीन समय केस आ सकता है। नंबर वन, आप अग्रीव्ड हो, नंबर टू ऑफिसर अग्रीव्ड है, नंबर थ्री डबल आर के मेंबर्स के बीच में डिफरेंस इन ओपिनियन है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अगर एप्लीकेंट जा रहा है अपील के लिए तो एप्लीकेंट लगाएगा application GST ARA zero two application for advance ruling number two और फीस लगाएगा दस हजार रुपए का अंडर सीजीएसटी, दस हजार अंडर एसजीएसटी। अगर ऑफिसर अग्रीव्ड है तो सर उसके लिए बोला गया है एआरए जीरो थ्री एप्लीकेशन, उसका कोई फीस नहीं होता है। याद रखिएगा चाहे आप जाओ चाहे ऑफिसर जाओ, आपको जाना है तीस दिन प्लस तीस दिन का extension appellate authority for advance ruling अगर चाहे तो आपको दे सकती है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। अब सुन लीजिए, एक बार केस इनके पास आ गया तो ये क्या करेंगे, ये या तो कंफर्म कर देंगे जो डबल ए आर ने बोला है, या सर कोई मॉडिफाई कर देंगे रूलिंग को, और मतलब basically opportunity of being heard देते हुए, या कंफर्म कर देंगे जो ओरिजिनल Advance Ruling पास किया गया था, या मॉडिफाई कर देंगे रूलिंग को। उसके बाद ऑर्डर पास कर देंगे within 90 days of application, मतलब इन दोनों ने जब एप्लीकेशन दिया उसके 90 दिनों में ये पास कर देंगे ऑर्डर, या जब इन दोनों के बीच में डिफरेंस इन ओपिनियन था और केस इनके पास आ गया था, रेफरेंस आया था, तो उस रेफरेंस से विद इन 90 डेज ये ऑर्डर पास कर देंगे। Pass order within 90 days of reference. Reference कौन करता है? Advance Ruling अथॉरिटी के मेंबर्स करते हैं जब उन दोनों में डिफरेंस इन ओपिनियन होता है। ठीक है सर, रेफरेंस और एप्लीकेशन से 90 दिनों में ये ऑर्डर पास कर देंगे। जब ऑर्डर पास करेंगे तो कॉपी देंगे आपको कंसर्न्ड ऑफिसर, ये जो कंसर्न्ड ऑफिसर है, फिर आपका ज्यूरिसडिक्शनल ऑफिसर को और डबल आर को, अथॉरिटी फॉर Advance Ruling को भी एक ऑर्डर का कॉपी दिया जाएगा। ठीक है सर, अब सुन लीजिए सर, इन दोनों के बीच में अगर डिफरेंस इन ओपिनियन हो गया, याद रखिएगा इन दोनों के बीच में अगर डिफरेंस इन ओपिनियन हो गया तो आपके केस में Advance Ruling दिया ही नहीं जा सकता। आपके केस में उतना ही याद रखिएगा, डिफरेंस इन ओपिनियन अगर हो गया तो advance ruling can not be issued, no further appeal. मतलब डबल आर के ऑर्डर के अगेंस्ट आप ट्रिपल आर के पास आते हो, मतलब इनके ऑर्डर के अगेंस्ट आप इनके पास आ सकते हो, लेकिन इनके ऑर्डर के अगेंस्ट कहीं नहीं जा सकते। याद रखिएगा, ट्रिपल आर के ऑर्डर के अगेंस्ट आप कहीं नहीं जा सकते, और ट्रिपल आर अगर उनके बीच में डिफरेंस इन ओपिनियन है तो फर्दर अपील पॉसिबल ही नहीं है, यही बोला गया है। ठीक है सर, अब आपने बोला एक बात, आपने बोला हे कौन जाएगा ये डबल आर के पास, मैं डायरेक्ट जाऊंगा ट्रिपल आर के पास, पॉसिबल नहीं है। Triple R appellate authority for advance ruling होता है, पहले आपके पास Advance Ruling होना चाहिए तभी उसके अगेंस्ट आप अपील में जा सकते हो। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। मतलब आप डायरेक्ट ट्रिपल आर के पास नहीं आ सकते, पहले आपको डबल आर के पास जाना पड़ेगा। इनका ऑर्डर के अगेंस्ट अगर आप, आपको अपील करना है तो ही आप ट्रिपल आर के पास जा सकते हो। सेक्शन नंबर 102 आता है। सेक्शन नंबर 102 बोलता है कि सर अगर आपको समझ लीजिए एक ऑर्डर पास हो गया बाय द डबल आर और ट्रिपल आर, और उस ऑर्डर में कोई अपरेंट मिस्टेक था, कॉपी पेस्ट वगैरह का मिस्टेक था, तो उसको रेक्टिफाई किया जा सकता है within six months of passing of order. समझ लीजिए रेक्टिफिकेशन किया गया, अगर रेक्टिफिकेशन के कारण मेरा लायबिलिटी बढ़ रहा है या मेरा आईटीसी कम हो रहा है तो मेरे को अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देना पड़ेगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। सेक्शन नंबर 102 यही बोलता है, rectification of rectification of order within six months किया जा सकता है। बेसिकली Advance Ruling का जो डिसीजन है उसका अगर रेक्टिफिकेशन करना है छह महीने में किया जा सकता है अगर अपरेंट मिस्टेक है तो। सर ये क्वेश्चन आ सकता है, याद रखिएगा। अगर मैंने Advance Ruling मांगा है, समझ लीजिए मैं सप्लाई कर रहा हूं, मैं हूं राम, राम सप्लाई कर रहा है बॉटल, सेम बॉटल श्याम ने बोला मैं भी सेल करूंगा, मैंने अगर Advance Ruling लिया है और Advance Ruling ने मेरे को बोल दिया रमेश तू चार्ज कर 18%, क्या मेरे Advance Ruling लेने का बेनिफिट श्याम भी लगा सकता है? श्याम बोलेगा मैं भी सेम बॉटल सप्लाई कर रहा हूं, मैं 18% लगा के सेल करूंगा, राम का Advance Ruling मैं भी अप्लाई कर लूंगा। नहीं बाबा, ध्यान रखिएगा, अगर Advance Ruling दिया गया है तो advance ruling is binding on me and my officer with respect to me.
श्याम के लिए या श्याम के ऑफिसर पे मेरा Advance Ruling बाइंडिंग नहीं है। याद रखिएगा applicability of advance ruling, advance ruling is binding on applicant, मेरे ऊपर बाइंडिंग है, एंड ही इज कंसर्न्ड और जुरिस्डिक्शनल ऑफिसर। ठीक है सर, मतलब कोई और मेरे Advance Ruling का बेनिफिट नहीं ले सकता, ये याद रखिएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। सेकेंडली, Advance Ruling कब तक वैलिड होता है? Advance Ruling तब तक वैलिड होता है जब तक लॉ चेंज नहीं हो गया, फैक्ट चेंज हो, नहीं हो गया, या circumstances supporting the original advance ruling change नहीं हुआ है, तब तक Advance Ruling वैलिड है। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। चलिए आगे। सर, एक पर्सन ने Advance Ruling ले लिया बाय फ्रॉड, विलफुल मिसस्टेटमेंट और सप्रेशन ऑफ फैक्ट, तो याद रखिएगा advance ruling void ab initio है। आपने डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट, रॉन्ग फैक्ट्स वगैरह देते हुए Advance Ruling अगर ले लिया है तो advance ruling void ab initio है। ठीक है सर, उसके बाद यह है एक पॉइंट पूछ सकते हैं एग्जाम में, by chance third graded question है कि सर अगर Advance Ruling अथॉरिटी और ट्रिपल ए आर, ए आर और ट्रिपल ए आर का पावर्स क्या क्या है, पावर्स ऑफ डबल ए आर और ट्रिपल ए आर, इनका पावर्स है डिस्कवरी एंड इंस्पेक्शन। ठीक है सर, एनफोर्सिंग अटेंडेंस, बुलाएंगे ए बेटा आजा, ठीक है, of any person and examining him on oath, sir issuing commission and compelling production of books and other records, they have all the powers of a civil court under the code of civil procedure. ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। यहां मेरे को लगता है एग्जाम में जो पूछ सकते हैं, पहला एक ध्यान रखिएगा कि कितना फीस होता है, five thousand rupees under CGST, five thousand under SGST, double R का फीस, ट्रिपल आर का fees ten thousand rupees under CGST, ten thousand under SGST. क्या क्या क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। सी Advance Ruling लिस्ट, ये निमोनिक है। ठीक है, उसके बाद बोला है कौन कौन एप्लीकेंट हो सकता है, रजिस्टर्ड पर्सन एप्लीकेंट हो सकता है, या अगर आप अनरजिस्टर्ड हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछ सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन कब रिजेक्ट किया जा सकता है। आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट किया जा सकता है अगर आपका केस ऑलरेडी पेंडिंग है या डिसाइडेड है in any other proceedings against you, तो सर उस केस में आप Advance Ruling अथॉरिटी आपका केस रिजेक्ट कर देगी। ठीक है सर, यहां तक पॉइंट क्लियर है। उसके बाद ये जो एक सेक्शन नंबर 103 है, इस पे भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ध्यान रखिएगा 105 पे भी हो सकता है छोटा मोटा क्वेश्चन पूछ ले। सी ग्रेडेड चैप्टर है लेकिन 2 से 4 मार्क आ सकता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है सर, पॉइंट क्लियर है। यहां मेरा डिस्कशन ऑन Advance Ruling खत्म होता है। क्विकली बताइए बाबा, पॉइंट क्लियर है क्या? हमारा discussion on Advance Ruling complete हो गया है? यस सर, डिस्कशन कंप्लीट है। यहां मैं अपना discussion on Advance Ruling close करता हूं।